इंडिया की जो एजुकेशन है, वो आप किस नज़रिए से देखते हैं और आपको लग, क्या लगता है कि ये कहाँ तक आप इसमें एजुकेशन को ले जा सकते हैं?
हुँ, हुँ।
क्या आपको लगता है जो ऑनलाइन एजुकेशन में इतना क्रांति आई है, क्या ऑनलाइन एजुकेशन कभी ऑफलाइन एजुकेशन को रिप्लेस कर पाएगा? तो क्या लग रहा था कि आपको google में जाकर करियर और सेट हो सकता था क्या? जो ज़मीन से उठते हैं उन्हीं का नाम आसमां तक फैलता है। इतिहास को लिखने के लिए कलम की ज़रूरत नहीं, हौसलों की ज़रूरत होती है। इसी मुकाम में आज मैं आप लोगों को मिलाना चाहूँगा हमारे अपने दीपांशु सर से। दीपांशु जी ने इतनी छोटी सी उम्र में इतना बड़ा मुकाम हासिल किया है कि आप जब दीपांशु जी की कहानी सुनेंगे कि किस तरह से इतनी छोटी सी उम्र में कोई व्यक्ति इस मुकाम तक पहुँच सकता है। दीपांशु जी, हमारे दर्शकों को आप अपनी एक जर्नी बताएँ, आप अपने बारे में दर्शकों को बताएँ कि दीपांशु जी कौन है और क्या करते हैं।
First of all thank you so much sir कि आपने मुझे आज बुलाया यहाँ पे।
हम्म।
तो जर्नी मेरी छोटी सी रही है अभी तो। 2016 में मैंने अपनी ट्वेल्थ ख़त्म करी थी। तो उसके बाद पेरेंट्स चाहते थे कि मैं बीटेक करूँ, इंजीनियर बनूँ।
हम्म। हम्म।
तो मैंने 2016 में पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी में मैंने एडमिशन ली।
हम्म।
तो वहाँ से फिर मैंने अपनी इंजीनियरिंग करी।
हम्म।
तो 2020 में मैंने अपनी इंजीनियरिंग जब ख़त्म करी तो उस वक्त कोविड का टाइम था, हर जगह लॉकडाउन था।
हम्म।
तो अब मुझे ये टेंशन थी कि आगे मैं क्या ही करूँगा।
हम्म।
तो मैं जॉब ढूँढने लग गया। लिंक्डइन से फिर मैंने अपना एक जॉब ढूँढी जो कि google के पेरोल पे थी।
हम्म। हम्म।
तो मैंने वहाँ पे अपना पहली जॉब स्टार्ट करी।
हम्म।
तो मुझे अभी भी याद है वो डेट, मैंने जब सितंबर में जॉब स्टार्ट करी 2000 मैं 20 की बात कर रहा हूँ, 2020 में सितंबर में, तो वो वर्क फ्रॉम होम होता था।
हम्म।
तो मैंने google में जब काम स्टार्ट किया, सब कुछ हुआ, तो मुझे अंदर से ही एक होता है ना कि मज़ा नहीं आ रहा था वो काम करने में।
तो पहली जॉब जो आपकी रही वो google से रही?
हाँ, वो google के पेरोल पे रही थी।
हम्म।
उसके बाद फिर करते-करते मैंने 8 महीना वहाँ पे काम किया।
हम्म।
तो उसके बाद फिर मैंने एकदम से पता नहीं क्या हुआ, मैंने वहाँ से रिज़ाइन कर दिया।
तो क्या लग रहा था कि आपको google में जाकर करियर और सेट हो सकता था क्या?
उस वक्त हाँ, बिल्कुल हो सकता था, अगर मैं वहाँ करता, अच्छे से करता तो मैं डेफिनेटली एक आ, मैं पहले पेरोल पे था तो डायरेक्ट हो जाता।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मुझे थोड़ा सा लगा कि नहीं, ये मेरे लिए लाइन नहीं है, तो फिर मैंने रिज़ाइन किया।
हम्म।
उसके बाद मैंने एक ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करी, एपेक्स नाम है और एपेक्स बहुत एजुकेटर्स को सर्व कर रही है और अच्छे से सर्व कर रही है।
हम्म। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो मैंने उनके साथ अपनी अपॉर्चुनिटी स्टार्ट करी।
हुँ।
तो उन्होंने मुझे काफ़ी मुकाम दिया, काफ़ी मौके दिए कि आज मैं यहाँ पे हूँ।
अपेक्स जो आप बता रहे हैं कि एक बहुत बड़ा नाम है, तो अपेक्स का जो वर्क है वो क्या है एग्ज़ैक्टली?
हम्म।
तो मैं हमारे दर्शकों को बताएँ अपेक्स करता क्या है एग्ज़ैक्टली?
हाँ। एपेक्स एक आईटी कंपनी है।
हाँ, आईटी कंपनी है।
हाँ, और पिछले मतलब वो पिछले तीन साल से एजुकेशनल डोमेन में काम कर रहा है। इंडिया के जितने भी एडटेक कंपनीज हैं, एडटेक जायंट्स हैं, उन सबको एक एडटेक, एक e learning mobile application provide कर रहा है।
हुँ, हुँ। Okay, mobile application.
वही आप mobile application, e learning solutions provide कर रहा है।
हुँ।
आप देख सकते हैं कि मतलब आजकल ऑनलाइन का ट्रेंड है, ऑनलाइन एजुकेशन का ट्रेंड है।
हुँ।
तो एपेक्स ने वो मुकाम दिया हर एजुकेटर को कि आज हर एजुकेटर, हर बच्चा घर से अपनी लाइव Class ले रहा है, अपने लेक्चर्स देख रहा है।
हुँ।
तो उन्होंने काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी दी मुझे और बाकी आज आपके साथ हूँ मैं।
हुँ। क्या आपको लगता है जो ऑनलाइन एजुकेशन में इतना क्रांति आई है, क्या ऑनलाइन एजुकेशन कभी ए ऑफलाइन एजुकेशन को रिप्लेस कर पाएगा?
देखिए, अब पहली बात ऑनलाइन एजुकेशन ने तो ऑफलाइन को रिप्लेस कर ही दिया है।
हुँ।
अगर कोई एक ऑफलाइन का एजुकेटर भी है, ऑफलाइन भी पढ़ा रहा है, लेकिन उसको कहीं ना कहीं ऑनलाइन भी अपने बच्चों को देना ही पड़ता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
या तो बैकअप के तौर पे, आजकल तो बच्चे डिमांड करते हैं कि सर मैंने ऑफलाइन आपसे पढ़ा, मुझे बैकअप में ऑनलाइन भी चाहिए।
हुँ।
तो मतलब ऑनलाइन एजुकेशन ने तो ऑलमोस्ट ओवरटेक कर ही लिया ऑफलाइन एजुकेशन को।
इंडिया की जो एजुकेशन है, वो आप किस नज़रिए से देखते हैं और आपको लग क्या लगता है कि ये कहाँ तक आप इसमें एजुकेशन को ले जा सकते हैं आगे?
हम्म। अब देखो, पहली मतलब आप कोई भी सेक्टर ले लीजिए, इंजीनियरिंग सेक्टर ले लीजिए, आजकल वो भी इतना ग्रो कर रहा है, आजकल इतनी डेवलपमेंट हो रही है, इंडिया आगे इतने आगे जा रहा है।
हुँ।
तो जेई सेगमेंट में जितने भी बड़े-बड़े टीचर्स हैं, एजुकेटर्स हैं, तो वो भी ऐप यूज़ कर रहे हैं, अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ा रहे हैं और बच्चे अच्छे से पढ़ रहे हैं।
हुँ।
उसी का ही नतीजा है कि आज इंडिया इतने आगे पहुंच रहा है।
हुँ।
आपको और डोमेन ले लीजिए, कंपटीशन का डोमेन ले लीजिए, तो कंपटीशन डोमेन में भी आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन ही जा रहा है, एक टीचर मोबाइल एप्लीकेशन से ही पढ़ा रहा है और इतने आगे तक जा रहा है।
हुँ। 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 आपका जो मेन है कि आप एजुकेटर्स को वो सर्विसेज़ प्रोवाइड कर रहे हैं कि ताकि वो बच्चों को घर बैठे चीज़ों को सिखा सकें।
बिल्कुल, हम उनको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और उनके टेक्नोलॉजी पार्टनर बन रहे हैं कि वो घर बैठे-बैठे मीन्स अब एक आप सिंपल सी बात है सर, एक टीचर है, वो टीचर पढ़ाना जानता है, उसको पढ़ाने की नॉलेज है, लेकिन उसको टेक्नोलॉजी की नॉलेज नहीं है कि वो ऐप कैसे बनाए, ऐप को कैसे चलाए।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। एग्ज़ैक्टली। एग्ज़ैक्टली।
तो उस चीज़ को ओवरकम करने के लिए हम पिक्चर में आते हैं, हम एजुकेशनल ऐप प्रोवाइड्स करते हैं कि टीचर को कोई दिक्कत ना हो, टीचर अपना कंटेंट पढ़ाए, अपना कंटेंट बेच, बेचे और अपने कंटेंट में ही फोकस रहे।
हुँ। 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 बहुत बढ़िया।
बाकी टेक्नोलॉजी हम देखेंगे, हम उनको फुली सपोर्ट करेंगे।
सवाल मेरा ये है दीपांशु जी, क्या आप क्या कमिटमेंट अपने एजुकेटर्स को देते हैं कि वो आपसे मतलब इतना खुश रहते हैं? जैसे कि मैं देखूँ कि dslenglish वो आपसे इतना खुश है, मतलब क्लासेस वगैरह कर रहे हैं, यहाँ पर अच्छी क्लासेस चल रही हैं, कई मिलियंस में एप्लीकेशन डाउनलोड्स हैं और बहुत अच्छे स्टूडेंट्स का फीडबैक रहा है। तो क्या आप मतलब क्या ऐसी कमिटमेंट अपने एजुकेटर्स को देते हैं ताकि वो अपने जो व्यूअर्स हैं और जो उनके जो स्टूडेंट्स हैं उनको अच्छी सर्विसेज दे पाते हैं?
हमारा तो यही मोटिव रहता है कि अगर कोई भी एजुकेटर है, हम उनको 24/7 सर्विस दें और एक बेहतर सर्विस दें।
हम्म। 24/7 सर्विसेज आपकी रहती है।
बिल्कुल, आप देख सकते हैं, आप अ, मतलब अगर कोई भी एजुकेटर है, वो उनकी ऐप में रात को भी प्रॉब्लम आती है, तो मैं नहीं तो मेरी टीम, मेरी टेक्निकल टीम उस पे काम करती है।
हम्म। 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 ये बहुत अच्छी बात आपने मुझे बताई कि आप 24/7 रहते हैं।
हुँ।
अभी मेरे जानने वाले कुछ और भी एजुकेटर्स थे, जब भी उनसे बात कर रहा था तो वो यही बता रहे थे कि वो किसी और एक्स वाई जेड कंपनीज उन्होंने अपना एप्लीकेशंस लिया होगा, बच्चों को बहुत प्रॉब्लम्स हो रही थी, तो उन्होंने अपने मतलब टेक्निकल डिपार्टमेंट से मतलब कांटेक्ट करना चाहा, तो उन्होंने कहा भी नाइट का टाइम है, हम कल देखेंगे।
हुँ। हुँ।
तो अभी आपने बताया कि आप नाइट हो या दिन हो, आप हमेशा सर्विसेज देने के लिए तैयार रहते हैं।
हुँ, बिल्कुल।
ये बहुत अच्छी चीज़ लगी मुझे। आपसे पूछना चाहूँगा, इसी पल में आपने कभी ऐसा हुआ कि नाइट में किसी एजुकेटर का फोन आया और उस आपसे कुछ प्रॉब्लम की और आपने सॉल्व की?
बिल्कुल होता है। अ, टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी में दिक्कत तो आती है।
हम्म।
तो इसमें अगर कोई रात को इमरजेंसी में कुछ ऐप बंद जो बंद बंद हो जाती है या कुछ भी दिक्कत आती है, क्लासेस देते समय, मोस्टली रात को एजुकेटर्स की क्लासेस तो होती नहीं है, वो तो दिन में ही होती हैं।
क्लासेस देते समय। हम्म। अच्छा।
लेकिन बाय चांस अ, मतलब 1 साल में 1 बार अगर ऐसी कोई दिक्कत आती है, तो मेरी सीएसएम टीम है, वो सपोर्ट करती है, मेरी टेक्निकल टीम है, वो इमीडिएटली एक्टिव हो जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस चीज़ को हमने ओवरकम किया हुआ है। मतलब ऐसा बहुत रेयर होता है, लेकिन जब होता है तो हम उनके लिए खड़े रहते हैं।
चलिए, अब देखिए यहाँ पर अब तक हमने बहुत सारी बातें की और मैंने आपको बताया कि कम उम्र में इन्होंने अपना मुकाम हासिल किया है, इतनी बढ़िया जगह पर हैं। दुनिया भर के मतलब अगर भारत के अंदर मैं कहूँ कि टॉप एजुकेटर्स आज इनके क्लाइंट्स हैं, उनको सर्विसेज दे रहे हैं, 24/7 फैसिलिटीज ये अपनी आईटी टीम से उनको देने का काम करते हैं। अभी मैं बात कर रहा था कि कम एज में, चलिए वैसे पूछना नहीं चाहिए लेकिन कम एज बोलिए तो हम एज भी पूछ लेते हैं। दीपांशु जी, अपनी एज क्या है और क्या लगता है कि इस एज में अपने से 10 साल बाद अपने आप को कहाँ देख रहे हैं आप?
मेरी जो एज है, मैं 25 साल का हूँ।
हम्म।
I am 25 years old और आज से 10 साल बाद अ, हम एक बेहतर जगह देखना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
आज हम अगर एक मुकाम पे हैं, तो 10 साल बाद हम इससे भी बहुत बेहतर मुकाम पे देखना चाहते हैं अपने आप को।
हम्म।
मैं अपने आप को नहीं, मैं अपनी पूरी टीम को देखना चाहता हूँ।
हम्म।
जो भी हमारे साथ जुड़े हैं, हमारी टीम है।
हम्म।
देखो, टीम से ही एक कंपनी बनती है और उस कंपनी से ही बंदे बनते हैं।
हम्म।
तो हमारा ये मुकाम है कि हम इसी ऑर्गेनाइजेशन को आगे लेके जाएं और एक आज से 10 साल बाद एक अच्छे मुकाम पे रहें।
बहुत बढ़िया। मतलब जो लगन है, जो डेडिकेशन है और जिस तरह से आप आगे जा रहे हैं, ज़ाहिर-सी बात है आप काफ़ी आगे जाएँगे।
Thank you.
सवाल मेरा ये भी है सवाल मेरे बहुत सारे आपसे हैं। सवाल ये है कि आप किस तरह से अपने आप को इतना एनर्जेटिक रखते हैं और किस तरह से आप अपनी फैमिली को, अपने बिज़नेस को अपना टाइम देते हैं?
अ, देखिए सर अ, बिज़नेस तो मेरे लिए इम्पोर्टेंट है, उससे भी इम्पोर्टेंट मेरे लिए फैमिली है।
हुँ।
तो मैं अपने शेड्यूल को मतलब वीकडेज़ में तो मैं अपना अ, काम पे फ़ोकस रखता हूँ, डेफ़िनेटली काम भी ज़रूरी है।
हुँ। हुँ।
और फिर रात को कुछ मैं 11 बजे तक फ्री होता हूँ, तो उसके बाद फिर मैं अपना टाइम अ, पढ़ने में देता हूँ, मुझे पढ़ने का शौक है।
वॉव! आपको पढ़ने का शौक है?
बिल्कुल सर।
बहुत बढ़िया, मुझे बहुत अच्छा लगा। किस तरह की किताबें पढ़ते हैं आप? क्या पढ़ते हैं आप पढ़ने में?
मुझे अ, मोटिवेशनल किताबें पढ़ने का शौक है, टेक्नोलॉजीज़ पढ़ने का नई-नई टेक्नोलॉजीज़ पढ़ने का शौक है, तो यही सब चीज़ें मैं
हुँ। तो मैं एक चाहूँगा कि क्या कुछ मैसेज आपने किसी किताब से आपने अब तक जो पढ़ा है, वो अपनी लाइफ़ में आपने अप्लाई करने का काम किया है, मैं चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को बताएँ।
अभी एक रिसेंटली मैं एक बुक पढ़ रहा हूँ, तो उस बुक में मैंने पढ़ा था कि अगर कोई भी अपॉर्चुनिटी आपको मिले, तो उसको इमीडिएटली ग्रैब करो।
हुँ। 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 बहुत बढ़िया।
उसमें ये भी लिखा था कि पहले तो बताना चाहिए मतलब अ, आजकल तो ये कन्फ्यूजन हो जाता है कि अब मैं वो अपॉर्चुनिटी किसको बताऊँ या ना बताऊँ।
हाँ, बताओ।
बताऊँगा तो मेरे कॉम्पिटिटर्स हो जाएँगे, नहीं बताऊँगा तो मैं अकेले ग्रैब कर लूँगा। तो मेरा तो ये मानना है कि अगर आप में टैलेंट है, आप वो अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर सकते हो, तो बताओ कि अगले बंदे भी वो उसको कर लें।
हुँ। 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 हुँ।
तो बाकी अपॉर्चुनिटी कभी भी मिले, उसको ग्रैब करो और आगे बढ़ो।
हुँ। तो क्या लगता है कि आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी आपने अपनी लाइफ़ में कुछ ऐसी आपको अपॉर्चुनिटी मिली हो और आपने वो तुरंत ग्रैब कर ली हो और अपने दोस्तों को भी बताया और उनको भी कुछ हेल्प मिली हो?
हुँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये अब मैं आपके साथ बैठा हूँ यहाँ पे, आपकी एप्लीकेशन सँभाल रहा हूँ।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये अपॉर्चुनिटी मेरे साथ इस ऑर्गेनाइज़ेशन में आना, तो ये मैंने ग्रैब किया।
हुँ।
आपको आ, आपकी एप्लीकेशन को मेंटेन करना, वो मैंने ग्रैब किया।
हुँ।
तो आज देखिए आपकी एप्लीकेशन में भी मतलब इतने मिलियन इंस्टॉल्स हैं, 1 मिलियन इंस्टॉल्स हैं और कॉन्करेंट इतने बच्चे लाइव Class में आते हैं और कुछ दिक्कत नहीं आती है। तो ये अपॉर्चुनिटी है कि आप बस ग्रैब कर लीजिए, बाकी सब अच्छा ही होगा। अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो अच्छा ही होगा सर।
देखिए, दीपांशु जी का कहना है कि अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो बहुत अच्छा ही होगा और किसी की लाइफ़ में कोई ना कोई गुरु तो होता है जो उसे इंस्पायर करता है और उसे आगे बढ़ाने का काम करता है। तो यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपकी लाइफ़ में ऐसा कोई व्यक्ति है जो आपको हमेशा मोटिवेट करता हो, इस तरह से आगे बढ़ाने का काम करता हो?
पेरेंट्स से अच्छा गुरु कौन ही हो सकता है।
हुँ।
तो पेरेंट्स ही हैं, क्योंकि मैं एक बिज़नेस फैमिली से बिलोंग करता हूँ, तो बिज़नेस करने का जुनून है, तो वही मॉम डैड हैं, तो उनसे बड़ा गुरु कौन ही हो सकता है।
ओके। हुँ। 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 आपके पेरेंट्स की कोई भी ऐसी सीख जो आपकी ज़िंदगी में एक क्रांति लेकर आई हो और आपको लगता है कि हाँ, ये मेरे पेरेंट्स ने मुझे बताया था और ये मेरे लिए बहुत फ्रूटफुल रहा है?
हुँ, पेरेंट्स ने तो ये सिखाया है कि अच्छे कर्म करो और भगवान पे विश्वास रखो, काफ़ी आगे तक जाओगे।
हुँ। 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 बहुत बढ़िया।
तो वही है कि बस किसी का बुरा नहीं करना, एक अच्छे कर्म करने हैं और बाकी सब अच्छा ही होगा सर।
हुँ। दीपांशु जी, जैसे मैंने सुना है लोगों से कि लोग कहते हैं कि इंसान अपने भाग्य से वो आगे निकलता है।
हम्म।
कुछ लोगों को कहते हुए सुना है आपके बारे में मैंने भी कि दीपांशु जी का जो लक है वो उनके साथ है और आज इस जे- इस बड़ी पोस्ट पर हैं, इतना बड़े मुकाम पर हैं कि उनका लक उनका साथ देता है। आपसे मैं आपसे ही जानना चाहूँगा कि लक कोई चीज़ है या हार्ड वर्क करने से इंसान वहाँ पहुँचता है? हार्ड वर्क और लक के बारे में कुछ बताएँ।
Sir, hard work is the key to success.
हम्म।
तो बिना हार्ड वर्क के तो आप आगे बढ़ ही नहीं सकते, तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी सर।
हम्म। हम्म।
वो मेहनत आप हार्ड मेहनत करो या वो माइंड मेहनत करो, वो आपके ऊपर है।
Smart work.
स्मार्ट वर्क जिसको बोलते हैं, या तो आप हार्ड वर्क करो या तो स्मार्ट वर्क करो।
हम्म।
बट मेरा ऐसा मानना है कि सर आपको कुछ भी अचीव करना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी सर। लक भी हर जगह हर टाइम साथ नहीं देता आपका, मेहनत हमेशा साथ देगी, आज नहीं तो कल मेहनत साथ देगी ही देगी।
हम्म।
बट आप जैसे कह रहे हैं कि लक, तो लक भी हो सकता है, बट मेरा ऐसा मानना है कि मेहनत करो, सबका लक साथ देगा ही देगा सर।
बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर दीपांशु जी का कहना है कि अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं, लक भी आपका तभी साथ देगा जब आप मेहनत करेंगे। मतलब आप मेहनत नहीं करेंगे, आप सोचेंगे आपका लक आपका साथ देगा, तो ऐसा कभी कुछ नहीं होने वाला। मेहनत करने से ही आपको सफलता मिलेगी। और कहने का मतलब अर्थ इनका यह है कि अगर आपने एक बार ठान लिया कि हमें करना है, तो आपकी आधी जीत तो यूँ ही हो जाती है। आधा अगर आप जब और करेंगे तो आप पूरे अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाएँगे। कई सारे जो नौजवान हैं, आप जैसे आपकी एज में यंग लोगों को मैं देखूँ, तो बहुत जल्दी अपनी लाइफ में हार मान जाते हैं। तो क्या आप उन्हें सलाह देना चाहेंगे अपनी ज़- लाइफ में आगे बढ़ने के लिए? वो एंटरप्रेन्योर्स बनना चाह रहे हैं, अपनी लाइफ में आप और लग्ज़री लाइफ को जीना चाह रहे हैं, तो वो बहुत जल्दी मैंने देखा है हार मान जाते हैं और कुछ गलत रास्तों को चुन लेते हैं। क्या कहना चाहते हैं आप?
सर पहले तो आपको विजन क्लियर क्लियर होना चाहिए कि आपको करना क्या है।
हुँ। हुँ।
अगर विजन क्लियर है और आप हार्ड वर्क कर रहे हो उसको पाने के लिए, तो आज नहीं तो कल, बेशक आज नहीं होगा लेकिन कल तक वो मुकाम मिलेगा ही मिलेगा सर।
हुँ। हुँ।
आप इंडिया में, मैं बहुत एंटरप्रेन्योरशिप में बुक्स पढ़ता हूँ, मैं एपिसोड्स देखता हूँ। सो स्टार्टअप्स, नए स्टार्टअप्स आते हैं, नए स्टार्टअप्स फेल्ड हो जाते हैं, लेकिन जो फेल्ड startup होता है वो एक नया startup लॉन्च करता है, दूसरा करता है, तीसरा करता है, लेकिन एक टाइम ऐसा आता है कि उसका वो जो पांचवा या छठा startup होता है वो सक्सेस कर, कर जाता है सर।
हुँ। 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 हुँ।
तो वही है कि मतलब हार नहीं माननी चाहिए, मतलब आगे बढ़ो, मेहनत करो और आपको मतलब सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी।
कहा यह भी जाता है कि जैसे जो लोग हैं जो टॉप पर पहुँच जाते हैं, जिनको एक मुकाम हासिल हो जाता है, तो उनकी जो लाइफ़ है बहुत ईज़ी हो जाती है, मतलब लाइफ़ में ज़्यादा चैलेंजेस नहीं रहते हैं। तो क्या ये सही है या गलत है कि लाइफ़ में एक मुकाम पाने के बाद लाइफ़ ईज़ी हो जाती है, आसान हो जाती है और भी या चैलेंजेस बढ़ जाते हैं? क्या कहना चाहेंगे आप?
सर अ, आप जब एक मुकाम पे पहुँच जाते हो, तो उस मुकाम पे आके आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं।
हुँ। हुँ।
तो जब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं तो वो लाइफ ईज़ी नहीं रहती सर।
हुँ।
तो ये तो बिल्कुल गलत है कि एक मुकाम जब आपको मिल जाता है तो उसके बाद लाइफ ईज़ी हो जाती है, नहीं।
हुँ।
तो जब आपको मुकाम मिल जाता है तो उसके बाद आपका मन करता है कि मैं और मेहनत करूँ और इससे अच्छा मुकाम करूँ।
बहुत बढ़िया। चलिए दीपांशु से पूछ लेते हैं उनका स्कूलिंग डेज़ मतलब उनका जो सफ़र था, इन स्कूल का जो सफ़र था, क्या स्कूल लाइफ़ में भी वो हमेशा अव्वल रहे, टॉप रहे? तो दीपांशु जी मैं आपसे अगला सवाल यही है स्कूल को लेकर, थोड़ा-सा स्कूल को लेकर लोग फन मतलब ज़्यादा ही होता है। तो स्कूल में आप किस लेवल पर थे कि क्या आप टॉप पर रहते थे? आप Class में किस तरह की मतलब पोज़ीशंस को लेकर आते थे और आपके स्कूल के अंदर आपके टीचर्स आपसे कितना खुश थे?
स्कूल में
हाँ, थोड़ा स्कूल से भी बात कर ली जाए, मतलब एक व्यक्ति को लगता है ना कि भई सामने जितना व्यक्ति उसका मुकाम हासिल किया है तो उसकी स्कूलिंग लाइफ़ कैसी रही और कॉलेज लाइफ़ कैसी रही?
मेरी 10th तक हाँ, 10th तक तो मतलब मैं फर्स्ट Class से 5th 6th Class तक तो एक सही था, अच्छा अच्छा स्टूडेंट था, पढ़ने में अच्छा था।
पहले स्कूल से स्कूल की बात। हुँ। हुँ।
तो 7th 8th 9th मतलब 9th 10th में आके एकदम से थोड़ा-सा डल हो गया था।
अच्छा।
<laughs> तो 9th में तो ऐसा था कि आई मेरी एक I guess एक सप्ली भी आ गई थी फिज़िक्स में, साइंस में मेरी सप्ली आ गई थी, तो मतलब उस वो मेरे लिए बहुत बुरा दिन था।
अच्छा। हुँ। हुँ।
तो लेकिन नहीं अ, मेहनत करी उसके बाद 10th में अच्छे ग्रेड्स आए, उसके बाद 11th 12th में मेहनत करी, 12th में अच्छे ग्रेड्स आए कि उसके बाद मैं बीटेक में इंजीनियरिंग कर रहा हूँ। मतलब मेरी स्कूलिंग लाइफ तो सर अ, बोरिंग भी थी, मैंने बहुत शरारतें करी हैं, बहुत टीचर्स को तंग किया है, ऐसे करना नहीं चाहिए था।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
अब समझ आता है जब एक आप अ, एज बढ़ जाती है तो समझ आता है कि नहीं, हमें वो करना नहीं चाहिए, लेकिन मैंने बहुत तंग किया टीचर्स को, बहुत शरारतें करता था मैं।
हुँ।
और मतलब दिन में ऑलमोस्ट एक ऐसा दिन में एक पीरियड में तो मैं बाहर खड़े ही होता था, हाथ खड़े करके।
हाँ।
<laughs>
दीपांशु जी मेरा सवाल ये है कि जब दीपांशु जी आप 12th में थे, आप 10th Class और 12th Class में थे, जब आपका कोई सपना रहा होगा, ज़ाहिर-सी बात है कि हर इंसान का एक सपना होता है बचपन की मैं बड़ा होके ये बनूँगा, मैं बड़ा होके ये बनूँगा। तो क्या वो आपके सपने थे जो बचपन में आपने देखे थे, क्या वो आप पूरा कर पाए या फिर नहीं हो पाए किसी वजह से?
मैंने मैं जब अ, 9th 10th में था तो मेरा एक सपना था आईएएस बनने का, तो वो मेरा अभी रह गया है।
हुँ। हुँ।
और बाकी जब मैं 11th 12th में आया था, कॉलेज में गया था, तो तब तक मुझे पता लग गया था कि मैं बिज़नेस में ही जाऊँगा।
हुँ।
तो मतलब एक जो मेरा सपना था वो आईएएस बनने का, वो रह गया कहीं ना कहीं।
ओके, तो बिज़नेस और जॉब, तो आपने जॉब और बिज़नेस में अगर मैं आपसे पूछूँ, जॉब का भी कभी आपका मन किया कि प्राइवेट में कोई जॉब आपका ऑप्शन रहा हो कि भई प्राइवेट में अगर मैं जॉब करूँगा तो इस तरह की जॉब करूँगा, या फिर बिज़नेस ही आपका टारगेट था?
हम्म। अ, मेरा ऐसा था कि अगर मैं जॉब करूँ तो उस जॉब का ही वो लाइन ही मेरी बिज़नेस की हो।
हुँ।
तो बाकी आज देख सकते हैं आप यहाँ पे, तो मतलब लाइन ही वो है, मैं जहाँ जॉब कर रहा हूँ या कुछ भी कर रहा हूँ, तो वो लाइन ही बिज़नेस की है कि मैं एंटरप्रेन्योरशिप्स में हूँ ही।
बहुत बढ़िया। कई सारे सवाल हम दीपांशु जी यहाँ पर कर रहे हैं और सवाल अभी बहुत सारे और भी मेरे पास हैं। सवाल यहाँ पे पूछना चाहूँगा, जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ कि भाई इस उम्र में कई सारे नौजवान जो होते हैं बहुत मतलब अपने आप को फिट रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिट नहीं रह पाते। भाई मैं जैसे देख पा रहा हूँ, मैं खुद आपसे इतना इंप्रेस हूँ। तो क्या ऐसा करते हैं आप अपने आप को इतना फिट रखते हैं? क्या आपका डेली स्केड्यूल है और किस तरह से आप अपने आप को इस तरह से एनर्जेटिक रख पा रहे हैं?
अ, फिट तो मैं अपने आप को मैं <laughs> कुछ नहीं करता फिटनेस के लिए टू बी ऑनेस्ट।
हाँ।
मैं मतलब बस वही है, योगा भी नहीं, बिल्कुल नहीं, हमें करनी चाहिए बट मैं अब वो शेड्यूल ऐसा हो गया कि नहीं टाइम मिलता।
योगा। हुँ। हुँ।
तो एनर्जेटिक का जो मुका वही है कि पढ़ना, मतलब मैं अगर रात को भी पढ़ता हूँ तो अर्ली मॉर्निंग में भी पढ़ता हूँ, तो उससे एक motivation आती है।
हुँ। हुँ।
आप आप देखो कोई भी चीज़ आप पढ़ रहे हो, आप कोई भी मोटिवेशनल बुक पढ़ रहे हो या फिक्शंस पढ़ रहे हो या कोई भी किसी की भी मतलब लाइफ के बारे में पढ़ रहे हो, तो आप हर एक पन्ने में कुछ ना कुछ सीखते हो।
हुँ। हुँ।
तो बस वही है, अगर मैं कुछ कुछ भी पढ़ रहा हूँ तो कुछ ना कुछ सीख जाता हूँ उसी से ही, और वही एक एनर्जेटिक में बदल जाती है कि मैं पूरा दिन अपने आप को ऐसा रखता हूँ।
हुँ। दीपांशु, जैसा कि अ, मुझे इतना पता है कि आप लोग एक बहुत अच्छे एजुकेशन लेवल को लेकर चल रहे हैं। तो जब भी आप इतने बड़े-बड़े एजुकेटर्स के पास जाते हैं तो आपकी क्या थीम रहती है, किस तरह से आप कम्युनिकेट करते हैं? क्या लगता है आपको कि भाई इस छोटी सी एज में बड़े-बड़े जो एजुकेटर्स को आप अपने साथ जोड़ पा रहे हैं, और क्या ऐसा आपका यूएसपी है?
अ, हम अगर कोई भी एजुकेटर के पास जाते हैं तो हम पहले तो उनसे पूछते हैं कि आपको क्या दिक्कत आ रही है, हम उनकी समस्या को पूछते हैं। उसके बाद जो आप अपनी प्रॉब्लम्स बताते हैं उस प्रॉब्लम्स को हम सॉल्व करते हैं, उनको ट्रस्ट देते हैं कि हम आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही है हम उसको ओवरकम करेंगे और आपको इतना ट्रस्ट देंगे कि इन फ्यूचर में आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी।
हुँ। हुँ।
तो पहला मतलब पहला पॉइंट तो ये रहता है कि हम एग्जैक्टली ट्रस्ट कमिटमेंट रहता है, उनको जो दिक्कत आ रही है हम उस दिक्कत को दूर कर पाएँ।
ट्रस्ट कमिटमेंट रहता है। हुँ।
और बाकी सिक्योरिटीज़, उनको सिक्योरिटीज़ का बताते हैं। और जैसे हमने अपनी एप्लीकेशंस में काफ़ी सिक्योरिटीज़ दी हुई हैं कि डेफिनेटली सर अगर आप भी पढ़ा रहे हैं, आपका भी जो कंटेंट एग्जैक्टली
हुँ। हुँ। ताकि कंटेंट चोरी ना हो जाए या कॉपीराइट मतलब मतलब कोई उसको रिकॉर्ड ना कर ले।
एग्जैक्टली अब हर एक एजुकेटर का जो मेन होता है वो कंटेंट होता है।
हुँ।
तो आजकल मार्केट में आप देख सकते हैं कि काफ़ी कंटेंट लीक हो रहे हैं।
हुँ।
तो हमारा मतलब उनको वही ट्रस्ट करते ट्रस्ट देते हैं कि सर हम अच्छी सिक्योरिटीज़ प्रोवाइड करते हैं एक हार्डवेयर लेवल पे, सॉफ्टवेयर लेवल पे, सर्वर लेवल पे।
हुँ।
तो उनके कंटेंट की सिक्योरिटीज़ का हम उनको ट्रस्ट देते हैं कि आपका कंटेंट सेफ रहेगा।
और बाकी एजुकेटर्स को सर देखो, अगर हम उनकी प्रॉब्लम्स को दूर कर रहे हैं, उनके साथ 24/7 खड़े हैं, तो एजुकेटर्स खुद ही हमें सपोर्ट करते हैं।
हम्म। हम्म। बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर दीपांशु जी ने बताया कि वो अपने एजुकेटर्स को सारी फैसिलिटीज़, सिक्योरिटी हो, चाहे वो कंटेंट हो, वो सारी सिक्योरिटी 24/7 देते हैं। और जैसे आपने एंजॉय किया आज हमारे दीपांशु जी के साथ, आप उन्होंने देखा कि किस तरह से मेहनत करके वो अपने इस मुकाम पर पहुँच पाए। और इसी तरह से कहना यही चाहूँगा कि आप भी मेहनत करें, सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। हार्डवर्क के साथ आपका लक काम करता है, लक के भरोसे कभी मत बैठिएगा। थैंक यू दीपांशु जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, आपने इतना कीमती समय हमें दिया आज।
Thank you so much sir, आपने हमें इतना अ, कीमती समय अपना दिया। आई गेस आपके लेक्चर्स भी रहते हैं, तो thank you so much for that.